नमस्कार साथियों, सबसे पहले आप लोगों को दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएँ। और निश्चित रूप से दिवाली पर आप थोड़ा गुंजाइश बरतें कि पटाखे वगैरह उन क्षेत्रों में ना चलाएँ जिन क्षेत्रों में आपको नुकसान हो सकता है। तो बहुत हर्षोल्लास के साथ मना रहे होंगे दिवाली। तो आज बात करते हैं हम NCERT की जो मुहिम चली हुई है, NCERT की जो मुहिम है वो हमने सिक्स क्लास से स्टार्ट की है। सिक्स क्लास में हमने दो वीडियो बनाए हैं पाँच पाँच चैप्टरों के, और जो सेवेंथ क्लास है उसका आज ये सेकंड वीडियो है। इससे पहले हम एक वीडियो और दे चुके हैं। तो rajasthan की जीके के संबंध में मैं आपको पहले भी ये फैक्ट क्लियर करा चुका हूँ कि 95% फीसदी जो प्रश्न पूछे जाते हैं वो इन NCERT और RBSE की पुस्तकों से ही पूछे जाते हैं। इसलिए बड़ी गाइडों से भ्रमित ना हो और वीडियो के क्रम को पूरी तरह से देखिए और निश्चित रूप से आपके जीवन में एक नई पोस्ट आपको मिलने वाली है 100%। तो वीडियो को सबको आप ज़रूर सपोर्ट करें और मित्रों को भी शेयर करें। तो प्रश्न नंबर पहला, फर्स्ट क्वेश्चन है, देखिए निम्न में से कौन सा सही सम्मिलित है? तो है और ना है, देखिए नहीं है और ना, तो इसके बारे में आपको बहुत ज़्यादा देखना है। तो धात्विक खनिज, तो ये देखिए क्या ये धात्विक खनिजों का क्रम है? चूना पत्थर, जिप्सम, संगमरमर, अभ्रक, रॉक फास्फेट, घिया पत्थर, बलुआ पत्थर, नमक, ETC. इसके बाद में है अधात्विक खनिज, क्या ये सब अधात्विक खनिज हैं? लोहा अयस्क, मैंगनीज, सीसा जस्ता, चांदी, तांबा, ETC. इसके बाद में ऊर्जा खनिज, क्या कोयला, प्राकृतिक गैस और पेट्रोलियम ये ऊर्जा खनिज हैं? तो हाँ, 100% ये आपका आंसर बिल्कुल सही है। लेकिन जो धात्विक खनिज हैं, ये धात्विक खनिज इसके सामने नहीं लिखे गए हैं, धात्विक खनिज होंगे ये और अधात्विक खनिज होंगे ऊपर वाले। तो निश्चित रूप से अब आपको पता लगा होगा कि धात्विक और अधात्विक खनिज कौन-कौन से हैं और ऊर्जा खनिज कौन से हैं। साफ फाइट हुआ है आपकी किताब से, जितने भी जो, अ, दिए गए थे फैक्ट थे धात्विक, अधात्विक और ऊर्जा खनिजों के बारे में, सारे फैक्टों को यहाँ शामिल किया गया। तो बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन के बारे में। प्रश्न नंबर है सेकंड, देखिए rajasthan के ऐतिहासिक एकाधिकार वाले खनिज नहीं है, जिन पर rajasthan का एकाधिकार नहीं है वो खनिज बताना है। तो सीसा जस्ता, वोलेस्टोनाइट, लोहा और जास्पर। तो लोहा जो है इस पर rajasthan का क्या है, एकाधिकार नहीं है। तो ये बहुत अच्छा प्रश्न है। तो जो बाकी सीसा जस्ता है, वोलेस्टोनाइट है और जास्पर है, इन पर क्या है, एकाधिकार है। और भी देख लेते हैं एक दो क्वेश्चन इसके संबंध में। तो ये देखिए, निम्न में से किन खनिजों के उत्पादन में rajasthan अग्रणीय है? अग्रणीय का मतलब है प्रथम स्थान पर है। तो संगमरमर, ग्रेफाइट, कोटा स्टोन, बलुआ पत्थर, चांदी, जिप्सम, तांबा, रॉक फास्फेट और कै-, कैल्साइट, बाल बाल काले घिया पत्थर और सभी। तो साथियों इसका उत्तर हो जाएगा सभी। सभी में rajasthan का एकाधिकार सुनिश्चित है। तो निश्चित रूप से आप वीडियो को शेयर जरूर करेंगे एक दूसरे लोगों के साथ में। देखिए और क्वेश्चन नंबर 4, दे रखा है इसमें फोर क्वेश्चन में, rajasthan में कहाँ पर जस्ता शोधक संयंत्र है? तो ये केवल जस्ता की बात कर रहा है। किसकी बात कर रहा है? जस्ता। तो जस्ता शोधक संस्थान है देवारी उदयपुर में। अगर ये बात करता है सीसा और जस्ता शोधक संस्थान कहाँ पर है, तो इसका आंसर हो जाएगा चंदेरिया चित्तौड़गढ़। अगला प्रश्न देखिए, देखिए ये प्रश्न ये आया है आपको, जो प्रश्न मैं चर्चा कर रहा हूँ, rajasthan में कहाँ पर सीसा जस्ता शोधक संयंत्र है? तो अभी बात की थी हमने पहले पिछले प्रश्न में केवल जस्ता शोधक संस्थान, और ये है सीसा जस्ता शोधक संस, जो संस्थान या संयंत्र है, और ये है चंदेरिया चित्तौड़गढ़ में। क्लियर है? अगला क्वेश्चन देखिए सिक्स में, तो छठवां क्वेश्चन है, इसका क्या ये सही मिलान करवा रहा है, तो एक बार देख लीजिए थोड़ा सा सही सुमिलित करवा रहा है, प्रश्न तो आपने देख ही लिया है। और देखिए देवारी जो है ये उदयपुर में आता है। अगर बात करते हैं चौथ का बरवाड़ा सवाई माधोपुर, और रामपुरा अगूचा ये भीलवाड़ा में आता है, और राजपुरा दरीबा ये आता है राजसमंद में। तो निश्चित रूप से आप इनका मिलान करेंगे तो फर्स्ट में देखेंगे चौथा, तो चौथा इसमें आ रहा है और एक चौथा इसमें आ रहा है। अगला देखिए राजपुरा दरीबा, तो राजपुरा दरीबा है राजसमंद में, तो सेकंड में तीसरा, इसमें भी तीसरा आ रहा है और इसमें भी तीसरा आ रहा है। रामपुरा जो अगू-, अगूचा है तो इसमें हो जाएगा रामपुरा अगूचा भीलवाड़ा, तो इसमें हो जाएगा थर्ड में सेकंड ऑप्शन, और इसमें क्या है फर्स्ट ऑप्शन दे रखा है, तो इसका मतलब हमारा सेकंड आंसर बिल्कुल सही है और आपको इसको देख लिया। अगला क्वेश्चन देखिए, rajasthan में पाए जाने वाले खनिज जैसे जिप्सम, रॉक फास्फेट और पायराइटिस किसके निर्माण में आवश्यक हैं? तो ये किस चीज़ के निर्माण में आवश्यक है? तो ये हो जाएगा रासायनिक उर्वरक। क्या हो जाएगा? रासायनिक उर्वरक के लिए। देखिए क्वेश्चन नंबर आठ, तो आठवां प्रश्न देख लेते हैं। संगमरमर प्रमुख रूप से पाया जाता है, जो संगमरमर है वो कहाँ पर पाया जाता है? तो राजसमंद और बांसवाड़ा, नागौर और मकराना, और उदयपुर, तथा उदयपुर में एक खाना है बाबरमाल ऋषभदेव में, और जयपुर की एक खान है भैंसलाना। तो ये क्या है, सभी खाने संगमरमर के लिए विख्यात हैं। आपकी किताब में इनको मेंशन किया गया है, इनको आप जरूर देखें। और ये आंसर हो जाएगा फाइव। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, तो ये अब देख लिया हमने। नौवां क्वेश्चन, नौवां क्वेश्चन देखिए, लौह अयस्क का प्रमुख केंद्र नहीं है। तो लौह अयस्क का प्रमुख केंद्र नहीं है नागौर, जामसर, जयपुर, मोरजा बानोल, झुंझुनू, डाबला सिंघाना, उदयपुर में थुरहुंडेर और सीकर। तो निश्चित रूप से जो ये पहला वाला फर्स्ट ऑप्शन है ये इसका क्या है, गलत आंसर है। नागौर जामसर में ये क्या है, लोहा नहीं पाया जाता। तो मोरजा बानोल जयपुर में खाना है, डाबला सिंघाना झुंझुनू में है और थुरुहुंडेर उदयपुर में है। नाथरा की पाल थुरुहुंडेर उदयपुर, सुना होगा ना आपने? हाँ ठीक है। तांबा के प्रमुख, तांबा प्रमुख रूप से पाया जाता है, तो तांबा कहाँ कहाँ पाया जाता है rajasthan में, इसके बारे में भी आपको जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अभी तक आपने क्या खेतड़ी के बारे में जाना था। तो झुंझुनू खेतड़ी सीकर में एक खान है बन्नो वाली ढाणी, कौन सी ढाणी है? वन्नो वाली ढाणी, और अलवर में है खोदरीवा। तो ये आंसर हो जाएगा सभी। तो सभी जगह पर क्या है, तांबा बहुतायत रूप से पाया जाता है, और सर्वाधिक तांबा पाया जाता है वो है झुंझुनू खेतड़ी में। अगला क्वेश्चन देखिए, रॉक फास्फेट कहाँ पर नहीं पाया जाता? तो रॉक फास्फेट कहाँ पर नहीं पाया जाता ये देखना आपको, नहीं पाया जाता। तो उदयपुर, जामड़ा कोटड़ा, बिल्कुल ये तो विख्यात खान है इसकी, जैसलमेर और जयपुर और बांसवाड़ा। तो इसमें जो नहीं पाया जाता वो है टोंक और दौसा। तो ये आंसर हो जाएगा आपका फोर्थ। अगला क्वेश्चन देखिए, बारहवां क्वेश्चन है, अभ्रक खनिज मुख्य रूप से पाया जाता है। जो अभ्रक खनिज है वो पाया जाता है उदयपुर में, जयपुर में, अजमेर में और दाता भुणास। तो ये आंसर बहुत अच्छा है, दाता भुणास में। दाता भुणास खान है जो अभ्रक की प्रमुख खान में से एक मानी जाती है। बाकी उदयपुर, जयपुर और अजमेर में भी अभ्रक पाया जाता है, लेकिन सबसे ज़्यादा प्रमुख रूप से जो पाया जाता है वो दाता भुणास में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, तेरहवां क्वेश्चन। तेरहवां क्वेश्चन है और तेरहवां क्वेश्चन इस प्रकार है, बीकानेर, जैसलमेर, नागौर, बाड़मेर जिले में पाया जाने वाली खनिज। तो अभ्रक, जिप्सम, रॉक फास्फेट, चांदी। तो ये यहाँ पे कौन सा खनिज पाया जाता है? तेरहवां क्वेश्चन है। तो यहाँ पाया जाता है जिप्सम, यानी बीकानेर में, जामसर, जैसलमेर में, नागौर में, बाड़मेर जिले में क्या है? जिप्सम पाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, बोलेस्टोनाइट प्रमुख रूप से कहाँ पाया जाता है? तो जो बोलेस्टोनाइट है ये कहाँ पाया जाता है? पाली में, उदयपुर में, अजमेर में और सिरोही में। तो आंसर हो जाएगा चौदहवें का, तो ये हो जाएगा चार। तो सिरोही में एक खान है, चौदहवें में चार, तो यानी चौथा आंसर है इसका। और यहाँ पे खान कौन सी है वो देखना है, बेल का मगरा। कौन सी है? बेल का मगरा। अगर आपसे पूछा जाए कि बेल का मगरा खान किसके लिए विख्यात है तो वो है वोलोस्टोनाइट के लिए, और कहाँ पाया जाता है? सिरोही में। अगला देखिए, ग्रेनाइट पाया जाता है, तो निश्चित रूप से देख लेते हैं ग्रेनाइट के लिए ग्रेनाइट सिटी जालौर है, तो जालौर में पाया जाता है, जैसलमेर में, पाली में, सिरोही में और सभी। तो हंड्रेड परसेंट इन सभी जगहों में क्या है? ग्रेनाइट पाया जाता है। और मुख्य रूप से जो ग्रेनाइट जो पाया जाता है वह जालौर में। तो यहाँ सभी जगह पाया जाता है, तो केवल ये पाया जाना कह रहा है, मुख्य रूप से कहता तो ग्रेनाइट आपका उत्तर हो जाता। तो और देखिए आंसर, किस जिले में चूना पत्थर प्रमुख रूप से नहीं पाया जाता? चूना पत्थर नहीं पाया जाता वो जिले हैं, तो चित्तौड़गढ़ और सिरोही, उदयपुर और कोटा, अलवर भरतपुर में चूना पत्थर नहीं पाया जाता है, क्योंकि चित्तौड़गढ़, सिरोही, कोटा, उदयपुर इनमें क्या है, सीमेंट की जो खाने हैं वो बहुत रूप से पाई जाती हैं और ये सीमेंट बनाने में भी बहुत काम आता है चूना पत्थर। तो ये क्या है, अलवर भरतपुर में इसके कोई उद्योग नहीं है। आंसर देखिए सत्रह का, सत्रहवां क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा परंपरागत ऊर्जा का साधन नहीं है? जो परंपरागत ऊर्जा का संसाधन नहीं है, सौर ऊर्जा, कोयला, प्राकृतिक गैस और खनिज। परंपरागत का मतलब जो प्राचीन काल से चला रहा है, तो सौर ऊर्जा जो है ये क्या है, नवीनतम है, परंपरागत नहीं है। तो आंसर हो जाएगा आपका फर्स्ट। अगला क्वेश्चन देखिए अठारहवां, rajasthan में किस प्रकार का कोयला पाया जाता है? ये बहुत अच्छा प्रश्न है। rajasthan में पाया जाने वाला बहुतायत मात्रा में, और उसका नाम है लिग्नाइट। कौन सा पाया जाता है? लिग्नाइट कोयला पाया जाता है। और भारत की बात करें तो बिटुमिनी पाया जाता है, बिटुमिनस, जो बिटुमिनस है ये भारत में पाया जाता है मुख्य रूप से। तो कई बार पेपर में आता है कि rajasthan में पाया जाने वाला कोयला का एकमात्र प्रकार है और वो है लिग्नाइट। और भारत की बात करें तो बिटुमिन सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, उन्नीसवां क्वेश्चन देखिए, उन्नीसवां है बीकानेर के बरसिंहसर। बहुत अच्छा क्वेश्चन देखिए, बीकानेर का बरसिंहसर और पलाना दोनों बीकानेर में खाना है ये। और बाड़मेर का जालीपा, कपूरडी, ग्रिल और मेड़ता का यानी मेवाड़, मेड़ता सिटी, नागौर इत्यादि स्थान किस खनिज के लिए जाने जाते हैं? तो वो कौन सा है? पेट्रोलियम, पवन ऊर्जा, कोयला और यूरेनियम। तो 19 क्वेश्चन है, इसका आंसर हो जाएगा कोयला। तो ये किसके लिए जाने जाते हैं? कोयला के लिए जाने जाते हैं। तो यहाँ पर बीकानेर का बरसिंहसर और पलाना, तो लिग्नाइट कोयला पाया जाता है इधर। और बाड़मेर के जो जालीपा, कपूरडी और ग्रिल है, तो इसके लिए मैंने एक ट्रिक बताई थी, गिरजा, कपूर, कपूर बाड़मेर में, बाड़मेर में। तो देखिए गिर, जालीपा और कपूरडी, ये बाड़मेर में क्या है? कोयला संयंत्र है। क्लियर है? अगला क्वेश्चन देखिए, rajasthan में परमाणु ऊर्जा संयंत्र कहाँ पर है? तो rajasthan में जो परमाणु, अ, ऊर्जा संयंत्र है वो है रावतभाटा चित्तौड़गढ़ में। कहाँ पर है? रावतभाटा चित्तौड़गढ़। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं इक्कीसवां, इक्कीस देखिए, rajasthan का पहला सुपर थर्मल पावर स्टेशन। तो rajasthan का जो पहला सुपर थर्मल पावर जो स्टेशन है वो कहाँ पर है? तो वो देख लीजिए, तो सूरतगढ़ जो सुपर थर्मल पावर है वो rajasthan का पहला सुपर थर्मल पावर स्टेशन है। तो ये भी काफ़ी अच्छा प्रश्न है, किताब में डायरेक्ट मेंशन किया गया है इसको। और देखिए कोयले पर आधारित ताप विद्युत संयंत्र, जो कोयले पर आधारित जो है ताप विद्युत संयंत्र है वो कहाँ कहाँ है? कोटा में, कालीसिंध में, छबड़ा और ग्रिल, तो और एक है सभी। तो निश्चित रूप से कोयले पर ताप आधारित जो विद्युत संयंत्र है वो छबड़ा और ग्रिल है, और कालीसिंध और कोटा, ये सभी जगह पाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 23, ये भी काफ़ी अच्छा प्रश्न है, वेरी नाइस। देखिए, अ, rajasthan में कमलीताल, तनोट, घोटारू, मिनीहारी टीबा, रामगढ़, डांडेवाला और किससे संबंधित है? तो ये किस खनिज से संबंधित है? कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस। तो 23 में हो जाएगा प्राकृतिक गैस के लिए विख्यात है। तो यहाँ पर क्या है? दो कमलीताल, तनोट, घोटारू, मिनीहारी टिब्बा, डांडेवाला, ये क्या है? सभी जो है ये प्राकृतिक गैस के लिए विख्यात है। एक और बहुत अच्छा प्रश्न देखिए, ये बहुत अच्छा प्रश्न है। देखिए rajasthan में कमलीताल अभी देख लिया है मैंने ना, तेईसवां क्वेश्चन। तो चौबीसवां देखिए, चौबीसवां, ये बहुत अच्छा प्रश्न है, देखिए सादेवाला, बाघेवाला, ये तो है जैसलमेर में, सादेवाला और बाघेवाला, और ऐश्वर्या, मंगला, भाग्यम, ये कहाँ पर है? बाड़मेर में, इत्यादि किससे संबंधित है? तो कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस और पवन ऊर्जा। उत्तर हो जाएगा पेट्रोलियम से। किससे है? पेट्रोलियम से। अगला क्वेश्चन देखिए पच्चीसवां, rajasthan सरकार की प्रथम गैस विद्युत परियोजना कौन सी है? तो ये भी काफ़ी अच्छा प्रश्न है, तो, तो देख लीजिए इसको, rajasthan की प्रथम, अ, गैस आधारित परियोजना तो कौन सी है ये देख लीजिए। तो धौलपुर गैस कमांडर साइकिल विद्युत परियोजना, रामगढ़ गैस विद्युत परियोजना और झामर कोटड़ा गैस परियोजना। तो आंसर हो जाएगा इसका 25 में दो, रामगढ़ गैस विद्युत परियोजना जो है ये rajasthan की प्रथम, rajasthan की प्रथम परियोजना है। तो ये काफ़ी अच्छा प्रश्न हो सकता है। तो प्रश्न नंबर क्या हो जाएगा इसका? सेकंड वाला आंसर हो जाएगा। तो निश्चित रूप से ये काफ़ी अच्छा प्रश्न है और इसे आप कहीं नोट डाउन कर लेना। अगला क्वेश्चन देखिए, छब्बीसवां क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? देखिए सुमेलित नहीं है, है इस पर आपको बहुत ध्यान देना। गांधी सागर जल विद्युत परियोजना मंदसौर में है, एमपी में पड़ता है ये। राणा प्रताप सागर जो परियोजना वो कोटा में है क्या? और माही बजाज सागर परियोजना बांसवाड़ा। तो इसमें से जो सही नहीं है वो बताना है। तो ये सेकंड वाला ऑप्शन ये सही नहीं है, क्योंकि राणा प्रताप सागर जो परियोजना है वो चित्तौड़गढ़ में है, ना कि कोटा में। तो ये क्या है? गलत है। तो आपका उत्तर हो जाएगा सेकंड नंबर का। अगला देखिए, अगला प्रश्न है, पवन आधारित विद्युत गृह किस जिले में नहीं है? तो जो पवन आधारित जो विद्युत गृह नहीं है वो जयपुर यानी सॉरी जैसलमेर और प्रतापगढ़, धौलपुर, अलवर, बाड़मेर। तो कहाँ पर नहीं है? 27, तो ये नहीं है अलवर के अंतर्गत। तो पवन आधारित जो परियोजना है वो कहाँ पर आधारित नहीं है विद्युत गृह? अलवर में। तो 28 क्वेश्चन देख लेते हैं, अट्ठाईसवां, निम्न में से किन जिलों में बायोगैस संयंत्र स्थित है? तो बायोगैस की बात कर लेते हैं, बहुत अच्छा प्रश्न है। तो अलवर, भरतपुर, उदयपुर और जयपुर, दौसा और उद-, उदयपुर और नागौर और जयपुर। तो इसमें से कौन सा आंसर हो जाएगा आपका 28 में? तो ये हो जाएगा जयपुर और उदयपुर में। क्या है? बायोगैस संयंत्र स्थित है उदयपुर और जयपुर। ठीक है, अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है 29, उनतीसवां क्वेश्चन है, स-, यानी देश में सबसे बड़ा सोलर पार्क की स्थापना कहाँ पर की गई है? तो यह है जोधपुर में, और वो कौन सा स्थान है? भडला, भडला जोधपुर। तो ये कई बार प्रश्न पूछा गया परीक्षाओं में और ये फिर भी मोहरा प्रश्न रहेगा, फिर भी पूछा जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर है तीस, तीस पर बात कर लेते हैं। देश का दूसरा परमाणु विद्युत संयंत्र कहाँ पर है? तो देश का दूसरा है रावत भाटा परमाणु ऊर्जा संयंत्र। अगर हम बात करते हैं भारत का यानी देश का पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र है तारागढ़, यानी ये है तारापुरा महाराष्ट्र परमाणु विद्युत संग्रह। तो फर्स्ट हो जाएगा भारत का प्रथम है। तो ये क्या है? भारत का प्रथम पहले वाला। और दूसरे वाला कौन सा हो जाएगा? रावत भाटा परमाणु संयंत्र, यह है चित्तौड़गढ़ में। तो निश्चित रूप से इसमें और भी दिया गया है, बहुत अच्छा फैक्ट है, यानी यह है पहला अत्याधुनिक तकनीकी एवं प्रौद्योगिकी से बनाया गया है। तो प्रथम ये क्या है, अगर इस प्रकार से पूछें कि देश का पहला अत्याधुनिक तकनीकी एवं प्रौद्योगिकी से जो निर्मित किया गया वो कौन सा परमाणु संयंत्र है, तो वो हो जाएगा रावत भाटा चित्तौड़गढ़। तो निश्चित रूप से देखिए, और इसके बाद में साथियों हम आपसे बात करेंगे इस थर्ड चैप्टर के बारे में। कौन से चैप्टर के बारे में बात करेंगे? थर्ड चैप्टर के बारे में बात करेंगे कल। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू, धन्यवाद। आप वीडियो को पूरी तरह से देखते रहें।